नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल शॉर्ट हैंड टीम पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण के संपादकीय से 445 शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम दो अलग अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में 80 की स्पीड में, तो दूसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 90 की स्पीड में लेने वाले हैं। अगर आपको इस डिक्टेशन के पीडीएफ की ज़रूरत है या इसमें आए हुए महत्वपूर्ण शब्दों के आउटलाइंस को जानना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। ग्रुप का लिंक इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो 80 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। राहुल गांधी अपने बेतुके, घिसे पिटे और तत्वहीन बयानों के लिए ही अधिक जाने जाते हैं। वह अपने ऐसे बयानों के कारण उपहास का पात्र भी बनते रहते हैं, लेकिन शायद उन्होंने तय कर रखा है कि वह ना तो अपनी कुंठित मानसिकता का परित्याग करने वाले हैं और ना ही अपने चिंतन में कोई सुधार लाने को तैयार हैं। इसकी पुष्टि एक बार फिर तब हुई जब लंदन में आयोजित एक कार्यक्रम में उन्होंने कई ऐसी बातें कहीं जिन्हें कम से कम विदेशी धरती पर तो कहने से बचना ही चाहिए था। यह एक विडंबना ही है कि आइडियाज फॉर इंडिया नाम वाले कार्यक्रम में राहुल ने भारत को नीचा दिखाने वाली बातें करना पसंद किया। उनकी माने तो भारत को कुछ वैसे तत्वों द्वारा चलाया जा रहा है जैसे तत्व पाकिस्तान चला रहे हैं। साफ है कि उन्होंने बिना सोचे समझे भारत को पाकिस्तान के समक्ष खड़ा कर दिया, जहां सत्ता की असली ताकत सेना के पास है।
राहुल गांधी यहीं नहीं रुके। उन्होंने भारत की विदेश नीति पर भी प्रहार किया और वह भी ऐसे समय जब सारी दुनिया भारतीय कूटनीति की कायल है और प्रधानमंत्री मोदी की छवि एक वैश्विक नेता की बनी है। पैरा राहुल गांधी इस नतीजे पर भी पहुंचे कि चीन ने लद्दाख में वैसी ही स्थितियां पैदा कर दी हैं जैसी रूस ने यूक्रेन में कर रखी हैं। इससे अधिक बेतुकी बात और कोई नहीं हो सकती, लेकिन मोदी सरकार के अंध विरोध की धुन में राहुल हर हद पार कर रहे हैं। ऐसा करते हुए वह उन अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के हितों की ही पूर्ति कर रहे हैं जिनका एकमात्र एजेंडा भारत की छवि को मलिन करना है। यदि राहुल को भारत के हितों की वास्तव में चिंता है तो फिर उन्हें ऐसे संगठनों का औजार बनने से बचना चाहिए, लेकिन ऐसा लगता है कि वह सरकार और देश के विरोध के बीच अंतर करना भूल गए हैं। वह अपने रवैये से केवल अपना ही नुकसान नहीं कर रहे हैं, बल्कि कांग्रेस की विरासत को भी नष्ट कर रहे हैं। राहुल किस तरह अपनी गलतियों से सबक सीखने के लिए तैयार नहीं दिखते, इसका पता उनके इस कथन से लगता है कि भारत तो राज्यों का संघ मात्र है। वह एक बार पहले भी राष्ट्र के बारे में अपनी इस नासमझी को बयान कर चुके हैं। संभवतः उन्हें इसका आभास ही नहीं कि उनके ऐसे बयान अलगाववाद को भड़काने का काम कर सकते हैं। यह समझ आता है कि।
उन्हें मोदी सरकार फूटी आंख नहीं सुहाती, लेकिन आखिर माहौल खराब करने वाले ऐसे बयान देने का क्या मतलब कि भाजपा ने पूरे देश में केरोसिन छिड़क रखा है और एक चिंगारी मात्र से आग भड़क सकती है। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 90 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। राहुल गांधी अपने बेतुके, घिसे पिटे और तत्वहीन बयानों के लिए ही अधिक जाने जाते हैं। वह अपने ऐसे बयानों के कारण उपहास का पात्र भी बनते रहते हैं, लेकिन शायद उन्होंने तय कर रखा है कि वह ना तो अपनी कुंठित मानसिकता का परित्याग करने वाले हैं और ना ही अपने चिंतन में कोई सुधार लाने को तैयार हैं। इसकी पुष्टि एक बार फिर तब हुई जब लंदन में आयोजित एक कार्यक्रम में उन्होंने कई ऐसी बातें कहीं जिन्हें कम से कम विदेशी धरती पर तो कहने से बचना ही चाहिए था। यह एक विडंबना ही है कि आइडियाज फॉर इंडिया नाम वाले कार्यक्रम में राहुल ने भारत को नीचा दिखाने वाली बातें करना पसंद किया। उनकी माने तो भारत को कुछ वैसे तत्वों द्वारा चलाया जा रहा है जैसे तत्व पाकिस्तान चला रहे हैं। साफ है कि उन्होंने बिना सोचे समझे भारत को पाकिस्तान के समक्ष खड़ा कर दिया, जहां सत्ता की असली ताकत सेना के पास है।
राहुल गांधी यहीं नहीं रुके, उन्होंने भारत की विदेश नीति पर भी प्रहार किया और वह भी ऐसे समय जब सारी दुनिया भारतीय कूटनीति की कायल है और प्रधानमंत्री मोदी की छवि एक वैश्विक नेता की बनी है। पैरा राहुल गांधी इस नतीजे पर भी पहुंचे कि चीन ने लद्दाख में वैसी ही स्थितियां पैदा कर दी हैं जैसी रूस ने यूक्रेन में कर रखी हैं। इससे अधिक बेतुकी बात और कोई नहीं हो सकती, लेकिन मोदी सरकार के अंध विरोध की धुन में राहुल हर हद पार कर रहे हैं। ऐसा करते हुए वह उन अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के हितों की ही पूर्ति कर रहे हैं जिनका एकमात्र एजेंडा भारत की छवि को मलिन करना है। यदि राहुल को भारत के हितों की वास्तव में चिंता है तो फिर उन्हें ऐसे संगठनों का औजार बनने से बचना चाहिए, लेकिन ऐसा लगता है कि वह सरकार और देश के विरोध के बीच अंतर करना भूल गए हैं। वह अपने रवैये से केवल अपना ही नुकसान नहीं कर रहे हैं, बल्कि कांग्रेस की विरासत को भी नष्ट कर रहे हैं। राहुल किस तरह अपनी गलतियों से सबक सीखने के लिए तैयार नहीं दिखते, इसका पता उनके इस कथन से लगता है कि भारत तो राज्यों का संघ मात्र है। वह एक बार पहले भी राष्ट्र के बारे में अपनी इस नासमझी को बयान कर चुके हैं। संभवतः उन्हें इसका आभास ही नहीं कि उनके ऐसे बयान अलगाववाद को भड़काने का काम कर सकते हैं। यह समझ आता है कि उन्हें मोदी सरकार फूटी आंख नहीं सुहाती, लेकिन आखिर माहौल खराब करने वाले ऐसे बयान देने का क्या मतलब कि भाजपा ने पूरे देश में केरोसिन छिड़क रखा है और एक चिंगारी मात्र से आग भड़क सकती है। स्टॉप।